हाई गाइज माइनेम इस शंसेगर वरूला और मेरे नंबर है 9899123008 और हम पढ़ रहे थे information system audit और हुस्प में पढ़ रहे थे overview of information system audit तो यानि कि हमारा study एक overview create करने की कुशिश करती है और हमें information system audit का overview देने की कुशिश करती है यानि कि एक सारांश देने की कुशिश की गई है तो अगला topic है मारा fundamentals for establishing and IS audit functions यानि कि एक organization organization में IS auditing बहुत महत्मूर होगी है बहुत important होगी है उसमें हम क्या करें IS auditing functions establish करने की कुशिश करें तो उसके कुछ fundamentals है यानि कुछ चीज़ा होनी ही चाहिए अगर हम information system audit functions organization में establish करें तो कुछ चीज़ा होनी ही चाहिए और पहली बात यह है कि सबसे पहले तो यह है कि information technology इस level तक हो जानी चाहिए कि organization dependent हो जाना चाहिए IS audit functions में जरूरी हो जाना चाहिए यानि कि कई organizations होते हैं आज primitive type के organization पर्टिकलर इंडिया जैसी country में यॉफंड प्रियंट क्षिचंवर्ड को आपने वहारा का उधने तामोस्लाइशन का उतना उप्योग नहीं किया जाता है यहां महां बगली है यॉफिशेंसी नहीं है इसलिए टेवलफ देवलब कंट्री इसी लिए डबलोग्ट कंट्री कि हमաं पर प्रॉड़क्टिविटी हाई होगा अपर आटोमीशन हाई हो गया हमां पर इनफोर्मीशन टेक्नालोजी का यूज हो रहा है और डेना का यूज हो रहा है और वह दिरे दिरे आता है जब cutthroat computation हो जाता है धीरे धीरे technology जब पहुंसती है तो organization धीरे धीरे automate होगा धीरे धीरे उसमें information technology ज़्यादे से ज़्यादे use की जाने लगेगी और एक level आ जाएगा जहाँ पर information technology critical हो जाएगी organization के लिए और इतनी critical हो जाएगी कि IS ordered functions use कने पड़ेंगे क्योंकि अगर मालूपड़ा information technology अगर कोई उस पूरे ecosystem में जो हम बोलते हैं information system का जो ecosystem है उसमें अगर कोई problem आ गई तो organization बैठ जाएगा या organization के काम को hamper होगा या goodwill hamper होगी या उसका काफी जादी loss होगा अगर ऐसा situation आ जाती है तो IS audit functions फिर हम implement करना स्टार्ट करते हैं यानि कि data data के बीचे software system software या application software दोनों ही होगे data जो है को process करने के लिए software की जरुवत होती software के बीचे hardware और computing facilities होती है और उसके पीछे क्या होता है information processing facilities होती है तो यह पूरा environment जो है आपका वह information technological environment create करता है तो IS audit functions जो है critical होते हैं कई organization में critical हो चुके होते हैं तो उन organization में क्या होता है कि या तो एक जैसे audit committee बनाई जाती है organization में उसी तरीके से एक internal department create किया जा सकता है organization में और कई organization में यह होता है यह function fully or partly outsource कर दिया जाएगा external agency यह नहीं external agency को outsource कर दिया जाएगा सबसे पहले हमें audit charter बनाना पुड़ेगा चार्टर क्या है चार्टर टॉप level documentation है दो चीज़ें ध्यान रख लिएजे law में जहां article सुन लिया और जहां charter word सुन लिया वो strategic top level है आर्टिकल जो होते है constitution के होते है आर्टिकल law में नहीं होते है नॉर्मली जो central government, state government law पास करती है उसमें sections होते है आर्टिकल constitution में होते है या article जो है आपके United Nation के articles होते है आर्टिकल्स और section में articles जो होते हूं कुछ deep बात कह रहे होते हैं इसी तरह charter होता है charter जो होता है top level documentation होता है policy procedure यह वो सब से उपर charter बहुत short होता है जैसे constitution का हमारा preamble है वो कहता है कि हम secular democratic socialist republic है तो प्रेम्बल है वो basic चीज बता देता और basic चीज को दीरे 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 फिर हम हमारे courts जो है उसको interpret करते रहते हैं उसी तरह के से charter होता है top level document होता है charter एक foundation built out करता है जैसे constitution सारी law का constitution जो है हमारी सारी law का एक foundation है वहां से सारी law निकल के आती कोई चीज अं-constitutional नहीं होनी चीए constitutional supreme है constitution जो है constitution जो है उसके उपर कुछ नहीं है constitution में president भी उसके उपर नहीं है constitution में एक पन्ना है जिसमें article है उसमें लेखता है there shall be office of president अगर constitution इंडियन constitution से फार दिये जाए तो president का office भी काया हो जाएगा second हो में काया हो जाएगा तो constitution supreme है constitution जो है उसी तरीके से charter supreme है charter क्या होता है कि बहुत जादी चीज़ें नहीं लिखता है लेकिन वो एक top formally recognize करता है order functions को और senior management की approval होती है मतलब charter बन गया है इसका मतलब senior management की approval होगी बल्कि charter कहीं कैसे में senior management से उपर हो जाता है कई बार क्या होता है shareholders जो senior management के उपर directors है shareholders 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 कहते हैं charter बनाओ भाई हमारे organization का charter बनाओ तो जो main owner है जो root main owner है वो एक अपनी intent create करते हैं उसको हम charter कह सकते हैं लेकिन internal audit का charter है तो उसको senior management बना सकता है senior management approval दे सकता है जो document जो है वो responsibility, authority और accountability बताएगा कि कि क्या responsibility है clearly define करेगा responsibility, authority और accountability आइए audit functions की तो सबसे बहले audit charter important होता है दूसरा चीज structure and reporting of IS functions अब charter है उसने audit charter है उसने कहा कि audit internal audit department, IS audit department होना चाहिए internal audit नहीं, internal information system audit department होना चाहिए तो जैसे audit committee होती है independent होनी चाहिए उसकी objectivity और independence होनी चाहिए उसी तरीके से IS audit functions में भी इस तरह से उसे organization replace करना है ताकि जब हम उसका appointment करें तो वो independent हो उसकी objectivity और independence को हमें ensure करना पड़ेगा तब यो freely अपना opinion देगा उसको रोज मर राके काम में नहीं लगाना पड़ेगा उसको कामी यह होगा कि internal audit information system के internal information system audit functions को देखें अगर external agency आपने appointment कर रखें याने कोई external information system auditor कर रखा तो यह भी देखना चाहिए कि वो interested party नहीं हो इंडिपेंडेंडेंस और objectivity उसकी इंपेर ना हो उसमें और independence और objectivity में क्योंकि interested party होगा या अगर वो मालूम पड़ा opposite company में shareholder shareholding करता होगा मालूम पड़ा ऐसा है कि आप एक internal auditor हो और आप विप्रो में shareholding है आपकी major shareholding है और आप Raylines या दूसरी किसी company में Microsoft या किसी company में या इंडिया की किसी company में Infosys जैसी company में information system auditor के रूप में काम करने लगते हो तो आपकी objectivity और independence हैंपर होगी तो जो external agency हम अगर करेंगे तो उसकी independent और objectivity हैंपर ना हो उसके regarding stipulations होनी चाहिए और effective audit functions के लिए बहुत important है इसके foundation है effective audit functions के लिए independent और independence और objectivity होना important है और बल्कि IS audit के लिए नहीं किसी भी audit के लिए है कोई भी internal audit हो external audit हो तो basically क्या होता organization में audit committee अगर है तो audit committee decide कर ले क्योंकि audit committee भी independent होगी तो वो decide कर ले कि भही क्या composition होगा क्या constitution होगा IS audit functions का और audit committee को अगर यह report करें मतलब प्राइम reporting इससे हो इससे हो मतलब direct reporting इससे हो audit committee से हो तो audit committee को खुद independent होती हो उसने एक और नीचे department बना लिया अपने जी एक independent department बना लिया और उससे कहा कि तुम information system audit करो तुम मेरे नीचे एक specialist हो तुम मुझे report कर रहे हो किसी और को report करने कि तुम्हें कोई जरुवत नहीं तुमारी independent independence or objectivity मैं बरकरार रखूँगा आप मुझे audit किया करो यह यही scope decide करें यही उसका functions decide करें यही उसकी composition decide करें यही उसका constitution decide करें तो organization में यही होगा तो basically structure reporting जहां तक है independent होना चाहिए और अगर audit committee हो internal audit committee हो आपके organization में तो उसके अंदर information system audit committee यह वो department appointment होना चाहिए दूसरी चीज आई-एस audit function की staffing कैसे करेंगे अब staffing में दूचीज है एक तो कौन करेगा उसकी staffing और दूसरी बात जिस आदमी की staffing करोगे IS auditing में information system audit में करोगे तो उसके पास technical skills होनी चाहिए जो दूसरा important determinant है IS audit functions का quality of human resource होनी चाहिए जो staff होना चाहिए जो audit functions करेगा वो जो बंदा है उसमे skill or competence होनी चाहिए और यह skill or competence clearly laid down होनी चाहिए यह skill होनी चाहिए इस बंदे में यह minimum qualification होनी चाहिए इतने साल का experience होना चाहिए यह जगह में इसने audit किया हो something like that एक particular जो भी आपको अपने organization के हिसाब से skills और competence लगती है वो skills और competence होनी चाहिए क्योंकि IS audit functions में उसको वो skills और knowledge बहुत जुरूरी पढ़ेंगी तभी वो एक professional के रूप में काम कर सकेगा एक effective professional audit तभी कर सकेगा जहां तक कि external agency की बात है कई बार क्या है कि वो auditor engage करते तो वह भी professional competence और skills होने चाहिए तो उसके लावा एक continuing professional education होनी चाहिए IS audit management plan अगर कोई है organization में तो उसमें continuing professional education होनी चाहिए जैसे हमारे CPERs होते है chartered accountants के तो उसी तरीके से इनकी भी होनी चीए क्योंकि CA में तो ऐसा होता है कई लोस तो जल्दी change हो जाते है income tax होगर में changes आ जाते हैं लेकिन जो basic structure है accounting का वही रहता है साल-दर साल वही रहता है लेकिन information system audit में तो 5 साल में generation change हो जाती है sorry information systems में तो या information technology में तो 5 साल में पूरी generation change हो जाती है तो is audit management करने के लिए update होना बहुत जब्री है कौन से standards नहीं आगे कौन से hardware नहीं आगे कौन से software नहीं आगे कौन से मानों बड़ा आज कल की date में desktop था आज laptop आ गया कल की date में laptop था आज tablet आ गया tablet था pump top आ गया mobile आ गया mobile में भी smart phone आ गया 25 तरह की चीज़ें आती जारे टेबलेट के बाद phablet आ गया पता नहीं इस तरीकी से जो चीज़ें increase हो रही है उनसे क्या है कि internet 1G आ गया 2G आ गया 2G के बाद 3G आ गया 3G के बाद 4G आ गया 5G के standards आने लगे आइसल आफ मैं ब्रेटेन के पास एक जगह है वहां पर 5G का experiment हो रहा है तो technology change हो रही है और skills और competence होनी चीज़ें उसके बाद internal और external audit control framework अगर आपको audit की minimum quality assure करनी है क्योंकि audit करेगा तो minimum quality assure करना बहुत ज़र्वी है तो इसके लिए audit control framework होना चीज़ें यानि policies होनी चीज़ें प्रोसीजर होनी चीज़ें रिस्क management कैसे करोगे उसके लिए procedures होंगी planning होनी चीज़ें implementation होना चीज़ें रिपोर्टिंग होनी चीज़ें दूसरी पर external standards और professional pronouncement होते हैं उनको adhere करना चीज़ें तो अगर मालिया सबस कोई बंदा audit कर रहा है तो वहां पर organization में में एक framework होना चीज़ें audit control framework होना चीज़ें audit control framework framework का क्या मतलब एक framework होना चीज़ें एक फ्रेम साथ के आगे फ्रेम टाइप बनना चीज़ें कहना चीज़ें कि उसके कई कोने होंगे policies होंगी procedures होंगे risk assessment कैसे करोगे उसके techniques होंगी planning होगी implementation होगी reporting होगी फिर training होगी individuals की आपको training करोगे इससे क्या होगा audit control framework बनेगा जिससे कि organization को पता होगा कि भीया IS function कितना important है इसका continuously audit होता है हमें इसके बारे में जवाब देना पड़ता है और इनके standards और बहारी जो standards है professional pronouncement तो हमें adhere करने ही पड़ते है law हमें adhere करने ही पड़ती इसके लावा इनको भी apply करना पड़ता है इसके लावा quality assessment और peer review एक organization में internal audit होता है लेकिन आगर मालिया suppose विपरो जैसी company है या Infosys जैसी company है यह कोई better company है यह तो बहुत बड़ी company है बहुत standardized company है अगर चोटी भी company है तो बहुत सारी company में IT का बहुत use होने लगया है तो यहाँ पर IS audit functions होने बहुत जरूरी है और यह best auditing practices follow करना बहुत जरूरी है professional standards follow करना जरूरी है pronouncements follow करना जरूरी है तो क्या है कि कई बार क्या होता है एक department इन सब चीज़ों को उतनी seriously नहीं लेता है तो cross audit भी होना बहुत जरूरी है internal और external quality assessment होना बहुत जरूरी है peer review होना बहुत जरूरी है certification और accreditation होना बहुत जरूरी है क्योंकि IS auditor अगर आपके पास एक department है information system audit कर department है तो IS auditor भी क्या है कि उस दिन बाद बोर हो जाएगा काम करते करते उसके लिए काम routine हो जाएगा और चीज़ें update हो अपडेट नहीं कर रहा होगा अपने आपको उतनी तहीं से update नहीं कर रहा होगा क्या professional standards है क्या pronouncement है या best auditing practices क्या है information system audit के अरिया में वो नहीं देख रहा होगा क्या changes आ रहे हैं वो सारी चीज़ें नहीं देख रहा होगा वो एक satisfied individual हो जाएगा जो individual जो है वो change को register करता है वो एक salary मिलेगी वो अपना काम करेगा report देगा और वही report आईगी और को positivity नहीं आईगी तो internal external quality assessment होना बहुत जरूरी है उसके audit का peer review होना बहुत जरूरी है तो उससे क्या होगा उसको feedback रहेगा वो यह उसको यह पता रहेगा कि मेरे audit का भी कोई audit कर रहा है certification होगी तो उससे पता चल जाएगा certification क्यों हो रही है क्या standards है नहीं जिसकी वज़े से certification हो रही है accreditation और certification बहुत जरूरी होते हैं इसलिए होते हैं कि वह जो होते हैं आपको latest लेवल पर लाकर खड़े रख कर देते हैं latest technology के latest standard के level पर आपको खड़े कर देते हैं आपसे question बूचेंगे वाए है वह कहेंगे अच्छा आपके वाँ यह implemented नहीं है तो वह कहेंगे कि भाई आप तो हमारे criteria को पूरा ही नहीं कर रहे हो तो बेसिकली certification help करते हैं तो कहने का मतलब यह है कि अगर आप एक information system audit functions develop कर रहे हैं अपने organization में तो उसके fundamentals होंगे और उस fundamentals के अनुसार आपको follow करना पड़ेगा तभी आप एक अच्छा is audit functions अपने organization में establish कर सकते हैं सबसे पहले तो आपका organization critically इतना dependent हो जाए information technology में इतना automated हो जाए इतनी efficiency आ रही हो इतना human being का control हट जाए कि अगर माले सबसे इस system आपको यह डर लगने लग जाए इतना risk बढ़ जाए कि आपको डर लगने लगने लग जाए कि अगर कहीं कोई system में कुछ problem आगी तो क्या होगा तो आप क्या अगरोगे फटा-फट आपकी हलत खराब होगी आप आई-एस audit functions आई-एस audit department create करने की कुशिश करोगे internal create करने की कुशिश करोगे external create करने की कुशिश करोगे कई बार क्या होगा हरवडी में होगे आप जल्दी होगी कोई कड़वड हो चुकी होगी तो आप क् काफी दिन देर बाद recognition होगी तो फटा-फट कोई पार्टली एक एजिंसी को ले लोगे उसको outsource कर दोगे और फिर उससे काम करने लगोगे फिर कुछ certain fundamental principles हैं जो आपको देखने बढ़ेंगे सबसे बहले audit charter होगा audit charter charter जो है top level documentation होता है और यही charter जिस तरह इंडिया का constitution है उ senior management का approval होगा उस charter में और rules responsibility, authority, accountability डिफाइन करेगा उसके बाद reporting structure और IS audit functions का structure और reporting आपको देखनी पड़ेगी उसमें क्या यह देखना पड़ेगा कि independence हो objective हो तो सबसे बड़ी बढ़िया चीवी है कि internal audit department अगर आपके organization के अंदर है उसे को reporting देदो वही composition और constitution डिपाइड करे वही उसका departmental structure डिसाइड करेगा क्या इसका departmental structure है उसके बाद IS audit functions की staffing बहुत important है क्योंकि data बहुत important है data के बीचे hardware और software है जो की change होते जाते हैं उसके बीचे IS facility है यह सारी चीज यह पूरा environment information system environment create करता है और इसको audit करने के लिए higher skills और competence की जरूवत है और यहां पर तो skills और competence की तो बात छोड़ो यहां competencies change होती जा रही है तो चुकि competencies change होती जा रही है तो continuous continuing professional education की बहुत जरूवत है तो skill और competence देखने पड़ेगी जिस बंदे को आप organization में रखोगे minimum amount of पहले आप standard बनाओगे यह qualification होनी चाहिए इतने साल का experience होना चाहिए यह यह वेक्ति यहां यह experience लिए हो इस एरिया का experience लिए हो यह सारी चीज़े होनी चाहिए और उसके बाद फिर आप उसको पॉइंट करोगे internal और external audit control frameworks होनी चाहिए framework क्या होते है framework control framework security framework कहां से आते है organization policy procedure बनते हैं वही framework create करते हैं उसी के अंदर काम करना होता है framework क्या होता है एक particular frame बना दिया जाता है उसी के अंदर काम करना होता है internal audit department आपने create किया उसके बाद information system audit department भी create किया लेकिन information system auditor कुछ साल पुराना हो गया उसकी management के साथ सेटिंग होगी वह जादे काम नहीं करना चाहता है वह independent है वह चौदरी की तरह रहता है जब आना होता है आता है जब नहीं आना होता नहीं आता है और मार्केट में नए technology standards आ गया और उसने अपने आपको upgrade नहीं किया है और लेकिन फिर भी हो मसता है अपनी salary तो मिली रही है अब वो सुचता है कि आराम से रहे तो आपको क्या करना पड़ेगा आपको peer review करना पड़ेगा external internal quality assessment करना पड़ेगा certifications होते हैं वो certification accreditation करने के लिए बंदे आएंगे उससे question पूछना start करेंगा अपना certification देने से पहले ISO अगर के बंदे आएंगे वो कहेंगे वह यह यह बताओ आपके organization में क्या होते है तो उसके दिमाग में जूर लगेगा उसे लगेगा अगर certification नहीं मिला तो तो फिर तो ग certification होने चीए और वह रिन्यूने चीए certification accreditation क्योंकि उनकी particularly expiry होती है और expiry होने भी जाहिए किसलिए expiry होनी जाहिए क्योंकि प्चार या पांट साल में तो पूरी चीज चेंज हो जाती है जनरेशन चेंज हो जाती है अब पुरा बाबा अदम पांट साल में तो चीजे आई और अधिशन में जाते हो तो एक बड़ा mission statement होता है कि हमारे audit function का क्या mission है हमारे audit function का mission है कि value audit services provide करेगा auditing में value audit services क्या होते है value audit services यह होते है कि efficiency होती है effectiveness provide करता है organization की goals को business objectives को meet out करने की कोशिश करता है तो यानि कि वहाँ वर एक लिखा होगा है अगर mission statement आप देखोगे कि value audit services provide करेंगे auditing में और हम आपको अगर consulting की जरुवत हो timely consulting देंगे effective way में efficient way में वे बताएंगे मतलब यह बताएंगे कि कैसे effective or efficient way में आप काम करो processes की effectiveness और efficiency बढ़ाने की कोशिश करेंगे और हम सारे key business processes के बारे में के बारे में सारी key business processing के efficient और effective बनाने की कोशिश करेंगे और basically business की objective को meet out करने की कोशिश करेंगे तो यह typical statement है एक audit mission statement होता है है मतलब जैसे for example आपकी एक organization में एक mission statement होगा आपका mission statement यह होता है mission क्या है आपका basically यह जैसे आपने framework बना दिया उसके बाद mission statement की क्या जरूवत है आपका organization एक particular काम कर रहा है काम दंदा करता है मालिया सपोस कुछ कोई भी करता है लेकिन उसके बावजूद एक logo create कर देता है जैसे Institute of Chartered Accountant का particular logo है उसी तरीके से जैसे कई जगे लिखा रहता है कि हम customer की happiness नहीं चाहते हम बल्कि हम we work for customer's delight happiness तो छोटी बात है customer happy customer नहीं चाहते है हम delight we work for customer's delight something like that अच्शास्य ये Cabinet जी जुवतिये हुटं और उसके अलावा एक तू मोटिवेट करने के लिए होती होच है कि हमारा mission क्या है जो philanthropic organization होते हैं उसमें अच्छा़ है machine statement होते हैं जो coal天 यो में में स्टेटमेंट इसलिए नहीं होते हैं क्योंकि commerce को बुरा कई जगे पर profit आप लिखो गया हमेरा काम profit कमाना है हमारा काम यह करना है तो थोड़ा सा society थोड़ा हमारी 22 है commerce के तरफ negatively biased है थोड़ी सी जब कि commerce is a beautiful thing क्यों why it is a beautiful thing क्योंकि commerce क्या करता है कि जहां दो somebody news होती जहां पर एक जगह होती चांशल सेटे जहां पर commerce बहुत होता और और इक त Quốc कामशल साइटि यानि कापरेटव स्वंक अ तो आप आक हम करें तो और वहांपर उसकिल्स को मेज़र नहीं करते हैं जहां पर commerce होता है purely commercial society होती है वहां बर sqils measur हो जाते है cand YEES काम करणान हो कि तुम कितने पैसे दोगे आदनी सीधे उता है तो आपरardon techaj so çikil measure हो जाता है जो जाता है second step आता है कि cost reduction इत्यां हो cost reduction कैसे आठी है technology से आती है मैं इतना स्किल कर रहा हूं और इतने पैसे मेल रहा है तो इसका मतलब मैं यह इतना प्रोड़क्ट दे रहा हूं तो इतने प्रोड़क्ट को आधी मेहनत से कैसे प्रोड्यूस करो तो technology produce हो जाती है, तो जितनी भी commercial societies हैं, वो technology produce करती हैं और वो बहुत डवते ही से develop करती हैं, और develop कर रही हैं, जैसे France है आपका, जैसे USA है, इसलिए develop करता है कि highly capitalistic commercial society है, लोग उसे बुरे negative तरीके से देखते हैं, तो philanthropic organization mission statement बहुत जादे होता है, normal commercial organization में philanthropic statements कम होते हैं, तो audit mission जो है आपका, audit mission statement जो है, mission statement आप अपने organization में बना सकते हैं, mission statement क्या करेगा, primary purpose बताएगा, audit functions के क्या primary functions हैं, और वो यह बताएगा, कि हम value add कर रहे हैं, थोड़ा सा अपने बारे में बताएगा, कि audit functions से हम value add करते हैं, और यह value add करते हैं, थोड़ा सा small mission statement small होता है, आपका मिशन जो देश को बचाना है, आर्मी का मिशन, मुट्टो, तो वो श्मॉल होता है, कि वो कुछ ऐसा बोलते हैं, we make men out of youth or something like that, यह उनका मिशन स्टेट्मेंट होता है, उसे यह खह सकते हैं, तो मेशन स्टेट्मेंट एक overview देता है, focus, priorities, values और principles के बारे में, कि जब हम audit करेंगे, या कहीं पर हमें कोई चीज समझ में नहीं आ रही, audit decisions लेने हैं, तो वहाँ पर हम वो mission को देख लेंगे, उससे हमें focus पता चल जाएगा, priorities पता चल जाएगा, values पता चल जाएगे, principles पता चल जाएगे, तो कई जगे पर वो guidance का काम करते हैं, और purpose clarify करते हैं, और आपके audit functions के meaning आपको देते हैं, कई बार, कई बार आप confused हो गए होते हो, कई बार policies, procedure में ambiguity होती है, वैसे policies और procedure में ambiguity है, तो policies मानी जाएगी, procedure नहीं माना जाएगा, लेकिन policy में भी ambiguity हो, ऐसकुछ समझ में नहीं आ रहा हो, तो आप mission statement की तरफ देखते हो, तो हर organization में mission statement vary कर सकता है, मतलब audit function में ही mission statement vary कर सकता है, जैसे हर country के army होती है, तो वा mission statement हर country में vary करता है, जैसे pizza hut है, pizza 25 country, dominiu का pizza है, pizza hut का pizza है, तो वो, लेकिन उनका, दोनों का mission statement अलग होगा, अगर आप देखेंगे, उनका logo अलग होगा, तो mission statement, organization के बारे में भी बहुत कुछ कहता है, तो basically एक छोटा सा statement होता है, 4, 5, 6, 7, 8, 10 line का statement होगा, और वो mission statement जो है, organization के mission के बारे में बता रहा होगा, वो ये बता कह रहा होगा, कि हम validation provide कर रहे हैं, कहीं पर आपको confusion होगा तो उससे guidance ले सकते हैं, clarification ले सकते हैं, purpose का clarification ले सकते हैं, हमारे organizational purpose क क्या है, उसका clarification ले सकते हैं, और audit functions का meaning ले सकते हैं, जहां भी कहीं ambiguity होती है, तो उसमें हम उसे refer कर सकते हैं. झाल झाल